नमस्कार दोस्तों, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point पर स्वागत है। आज अपन एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं मौर्य साम्राज्य, और इस वीडियो में अपन जानने वाले हैं जानकारी के स्रोत, यानी मौर्य साम्राज्य की जो जानकारी हमें जो ग्रंथ देते हैं उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि किन किन ग्रंथों से अपन को है ना जो मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त हो रही है। ठीक है, बीए पार्ट-1 का टॉपिक है, नॉन और रेगुलर दोनों कैंडिडेट जो विद्यार्थी हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मौर्य साम्राज्य के इतिहास को जानने के स्रोतों का वर्णन निम्नलिखित किया जा सकता है। ठीक है, आखिरकार में हमें कैसे पता चला कि कोई मौर्य साम्राज्य भी हुआ था इतिहास में, यानी प्राचीन भारत में कोई मौर्य साम्राज्य भी हुआ था और उसमें अशोक यानी चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक महान भी हुए थे, कलिंग युद्ध भी हुआ था। तो इन सारे जो ग्रंथ हैं जो लेखकों द्वारा लिखित हैं उनसे हमें है ना जो मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी मिलती है। तो पहला जो स्रोत है वो अभिलेखीय स्रोत है। इसमें क्या होगा कि बहुत सारे लेख लिखे गए, या तो कोई स्तंभ पर लिख दिया गया, या कोई शिलालेख पर लिख दिया गया, या गुफाओं पर लिख दिया गया। ठीक है, तो मौर्य वंश के इतिहास को जानने के स्रोतों में अभिलेख के स्रोतों का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। यानी मौर्य साम्राज्य की जानकारी में अभिलेख के स्रोतों का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। इसमें अशोक के अभिलेख सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। सबसे इंपॉर्टेंट ये अशोक महान है ना, इसको आप विशेष रूप से देख लेना भाई साहब, क्योंकि अशोक महान है ना, इन्हीं ने ही सबसे पहले इन अभिलेखों की शुरुआत की थी, यानी अपने कानूनों को अभिलेखों के माध्यम से जनता के अंदर उन चीज़ों को स्पष्ट करने का प्रयास किया था। ठीक है, तो अशोक महान ने ही शुरू किया था अभिलेख। ठीक है, अशोक ने अपने अभिलेखों को शिलाओं, स्तंभों में, गुहाओं में उत्कीर्ण करवाए थे, ठीक कराए। ठीक है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है ये सारी की सारी। अशोक महान पहला व्यक्ति था जिसने क्या किया कि शिला, शिला का संस्कृत में शिला बोलते हैं इसको, हिंदी में क्या बोलेंगे, शिला का मतलब क्या होता है, जो कोई पहाड़ी एरिया होता है उसकी चट्टानें जो काट दी जाती है ना, उन चट्टानों को क्या बोलते हैं, शिला। ठीक है, स्तंभ, स्तंभ आप जानते हो, गुहा यानी गुफा। तो जिन शिलाओं पर उसने है ना जो कुछ लिखा दिया ना, उनको है ना जो शिलालेख कह दिया गया। स्तंभ लेख पर लिखाया तो उसको क्या कह दिया इसने, स्तंभ लेख, स्तंभ पर लिखा गया लेख। गुहा यानी गुफाओं पर कुछ अंकित करवा दिया, उसे क्या कहते हैं, गुहा लेख। तो इस प्रकार अशोक महान ने अपने जो भी कानून है उनको इनके माध्यम से जनता के पास में प्रेषित करने का प्रयास किया। आप सोच कर देखो कि यदि उसकी जगह आप होते तो अपने कानूनों को जनता तक कैसे पहुंचाते। अब तो भाई बहुत सारे माध्यम चल गए, फेसबुक चल गया, इंस्टाग्राम चल गया, यूट्यूब चल गया। उस टाइम ये सारी सारी चीज़ें नहीं हुआ करती, तो आप भी यही करते। ठीक है, इसके बाद में आगे बढ़ते हैं।
अब अपन देखेंगे कि अभिलेखों की भाषा क्या हुआ करती थी। अशोक ने जो अभिलेख चलाई उनकी भाषा क्या थी? प्राकृतिक, जिसे पाली भाषा कहते हैं, ठीक है। इसकी लिपि जो थी वो ब्राह्मी लिपि थी, ठीक है। किंतु अशोक के कुछ अभिलेख जिसमें साहेबाजगढ़ी और मानसेहरा पश्चिम उत्तर प्रदेश, यानी मानसेहरा कहाँ पर है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, से प्राप्त अभिलेख प्रमुख हैं जो खरोष्ठी लिपि में लिखे हुए हैं। वैसे तो इनकी भाषा है ना जो ब्राह्मी लिपि की है, लेकिन यहाँ पर देखो कुछ ऐसे स्थान रहे जहाँ पर जो अभिलेख प्राप्त हुए, शाहजहाबादगढ़ी और मानसेहरा, ये ये ऐसे स्थान रहे जहाँ पर जो शिलालेख मिले हैं वो किस लिपि में अंकित हैं? खरोष्ठी लिपि में अंकित है, ठीक है। अशोक अभिलेखों के विषय, आखिरकार में अशोक ने जो अभिलेख चलाए उनके प्रमुख प्रमुख विषय क्या रहे, आखिरकार में उसने क्या क्या उत्कीर्ण करवाए, उसमें क्या क्या लिखाया, ठीक है। तो पहला इसमें क्या हो जाएगा, इन अभिलेखों में बौद्ध धर्म के प्रति श्रद्धा प्रकट होती है, यानी बौद्ध धर्म का विशेष महत्व रहा अशोक महान के, क्योंकि पहले वो इस बौद्ध धर्म को नहीं मानता था। पहले तो वो है ना जो क्रूर था, लेकिन कलिंग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व को जो युद्ध हुआ उसमें उसकी आत्मा को झंझोर कर रख दिया और उसके बाद में आखिरकार में तलवार को गिरा दिया और अहिंसा का मार्ग उसने अपना लिया और बौद्ध धर्म को अपना लिया था। तो इन अभिलेखों के माध्यम से बौद्ध धर्म के ज्ञान को जनता तक वो पहुंचाने का प्रयास किया, ठीक है। अशोक की कलिंग विजय का जो उल्लेख है वो भी इसमें दे रखा है। देखो कलिंग का जो युद्ध हुआ था उसकी जानकारी भी इन अभिलेखों के माध्यम से दे रहा है, उसमें तिथि बता रहा है वो, ठीक है। अशोक के गुहा अभिलेख से अशोक द्वारा आजीवक संप्रदाय को भिक्षुओं को दान में दी गई गुफाओं का उल्लेख मिलता है। उसने ये जो गुफा थी ना उस पर भी काफ़ी कुछ अंकित करवाया और आजीवक जो संप्रदाय था उसके जो भिक्षु हुए उनको इसने है ना जो बहुत सारी दान की भूमि दी थी, तो उन सभी भूमि को है ना जो जो दान में दिया था उसने जो भी दिया था उसको है ना जो इन गुफाओं के माध्यम से जनता तक भेजने का प्रयास किया कि ये ये चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। अन्य शक राजा रुद्रदामन का गिरनार अभिलेख, आप शक राजा रुद्रदामन के बारे में बार बार सुनते हो, इनका जो अभिलेख था वो गिरनार अभिलेख था, यह भी अपन है ना जो प्रमुख मान सकते हैं अभिलेखों में, ठीक है। नागार्जुनी गुहालेख, अशोक के उत्तराधिकारी दशरथ का उल्लेख मिलता है, यानी अशोक के बाद जो राजा हुआ दशरथ, उसका उल्लेख इसे नागार्जुनी गुहालेख में मिलता है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। यदि।
अब हमने अभिलेखों की तो बात कर ली, ठीक है। अब इसमें है ना जो स्रोतों में साहित्यिक स्रोत, आखिरकार में जो ग्रंथ लिखे गए उनसे हमें किस प्रकार जानकारी मिलती है। अभिलेखों में तो हमने देखा कि कोई पत्थर पर लिखा हुआ है, कोई स्तंभ पर लिखा हुआ है, कोई गुफाओं पर लिखा हुआ है, लेकिन ये ग्रंथ जो लेखकों द्वारा लिखे लिखे गए उनसे भी हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिलती है। पहला जो है बौद्ध ग्रंथ, इससे अपन को काफ़ी सारी जानकारी मिलती है। जैन ग्रंथों से भी अपन को काफ़ी सारी जानकारी मिलती है और ये बाकी के जितने भी ग्रंथ हैं उनसे अपन को काफ़ी जानकारी मिलती है। तो बौद्ध ग्रंथ इसमें है ना जो दीपवंश आप बार बार सुनते हो, महावंश, दिव्यावदान, मिलिंद पन्नो, महाबोधिवंश, ठीक है, महावंश टीका, आर्य मंजूश्री मूल कल्प, ठीक है, ये सारे के सारे बौद्ध ग्रंथ हो गए, ठीक है। इसके बाद में जैन ग्रंथ, इसमें भद्रबाहु का कल्प सूत्र, हेमचंद्र द्वारा रचित परिशिष्ट पर्वन, ठीक है, और पुराण, पुराणों से भी हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिलती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सारे के सारे अपन ग्रंथ मान सकते हैं, बार बार ये रिपीट होते रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो वेरी इंपॉर्टेंट है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत कौटिल्य का अर्थशास्त्र अपन मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि कौटिल्य भाई चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधान भी है और गुरु भी रहा है, जैसे चाणक्य भी बोला जाता है। तो ये तो इम्पोर्टेंट भाई, इसने अर्थशास्त्र लिखा तो उस टाइम की जो स्थिति थी, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक स्थिति, उस सब का वर्णन है जो अर्थशास्त्र में उसने किया है। उसने एक्चुअल में वो कंडीशन देखी है, इसीलिए वो सारी की सारी चीज़ों को इस अर्थशास्त्र में लिखता है। मेगस्थनीज की इंडिका, मेगस्थनीज कौन था? जब 305 ईसा पूर्व को चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानी राजा सेल्यूकस था उसको पराजित किया था और वहाँ से बहुत सारी चीज़ें मिली थी। एक वो हेलेना का अपनी पुत्री का विवाह इसके साथ में किया था चंद्रगुप्त मौर्य, हेलेना जिसका नाम था, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें दी, बहुत सारे क्षेत्र भी दे दिए। इसी के साथ मेगस्थनीज एक राजदूत भी भेजा था उसने, जिसने किसकी रचना की? इंडिका की रचना की, और उसमें है ना जो मौर्य साम्राज्य के बारे में वर्णन करता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे है ना जो यहाँ पर रह रहे हैं, यानी भारत में रहे और उसके बाद में यहाँ की स्थिति का वर्णन ये करता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वो रहा तभी तो भारत की स्थिति का वर्णन कर रहा है ना, ठीक है। इसमें तीसरा स्रोत अपन देखेंगे विदेशी स्रोत, यानी जो बाहर से जो लेखक आए थे उन्होंने क्या-क्या मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी दी है वो देखने वाले। विदेशी लेखकों के वृत्तांतों से भी मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी मिलती है, ठीक है। पहला, सिकंदर के अभियानों में उसके साथ आए हुए इतिहासकार जैसे नियार्कस, अरिस्टोबुलस, ओनेसिक्रेटस, वर्तमान में नोट, यानी यहाँ पर आपने देखो सिकंदर का आक्रमण हुआ था जब चंद्रगुप्त मौर्य राजा नहीं बना था उस टाइम, यानी मगध साम्राज्य की गद्दी किसके हाथ में थी? घनानंद के, जिसे धनानंद भी बोलते हैं, ठीक है, घनानंद धनानंद एक ही बात है। तो उसका साम्राज्य था, उस टाइम सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ था। तो चाणक्य जो था वो एक सच्चा देशभक्त था, हकीकत बता रहा हूँ। तक्षशिला का जो विद्यालय रहा उसमें वो पढ़ाता था, तो सच्चा देशभक्त था। उसको चिंता थी कि सिकंदर का आक्रमण भारत नहीं रोक पाएगा, क्योंकि उस टाइम जो राज्य थे वो अलग-अलग बटे हुए थे अपने अपने स्वार्थों के कारण। और जो घनानंद था वो तो क्रूर राजा था, वो तो अय्याशी में डूबा हुआ था, वो तो रनिवास में रहता था, लड़कियों के साथ में डांस करना और ये सारी की सारी चीज़ें, उसे मदिरा पान करना, ये सारी की सारी। तो चाणक्य इसके दरबार में गया था इसको समझाने कि भाई सिकंदर का आक्रमण हो रहा है, समझ जा अभी भी। लेकिन उसका अपमान किया, उसके सिक्का को पकड़ कर है ना जो बाहर निकलवा दिया सैनिकों के द्वारा। तो इस प्रकार उसको बुरा लगा और उसके बाद में उसने ठाना कि इसे घनानंद को हटाना है, नहीं तो है ना जो सिकंदर हमारे भारत पर नुकसान पहुंचा देगा। तो उसी के साथ में बहुत सारे इतिहासकार आए जिनका नाम ये दे रखा है, ठीक है। तो इन सभी ने भारत की स्थिति का वर्णन किया है, लेकिन नोट यहाँ पर नोट वर्तमान में इनके ग्रंथ उपलब्ध नहीं है, इन्होंने जो ग्रंथ लिखे वो उपलब्ध नहीं है, लेकिन फिर हमें कैसे पता चल रहा है? लेकिन यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक होगी, लेकिन इनके कुछ अंश हमें यूनानी वह रोमन लेखकों के ग्रंथों में मिलते हैं। यानी इनके द्वारा जो ग्रंथ लिखे गए थे ना, उनसे जो यूनानी लेखक हुए, जो रोम के जो लेखक हुए, उन्होंने इनकी बातों को अपने ग्रंथों में लिखा, जिससे इनके ग्रंथों में हमें ना जो इनके बारे में जानकारी मिल रही है भारत के बारे में, ठीक है। क्लियर हो रहा है? आगे बढ़ता हूँ। विदेशी स्रोत में है ना जो दूसरा है वहाँ पर भी मैंने डिस्कस कर लिया था, मेगस्थनीज की इंडिका, इससे हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिलता है। बता दिया है मैंने कि कहाँ का राजदूत था, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। है मेगस्थनीज के बाद आए हुए विदेशी राजदूत, जिसमें डायमैक्स और डायोनीसियस, ठीक है, ये बिंदुसार के टाइम में आए थे। ये विशेष बात ध्यान में रखना, तो चीज़ें क्लियर हो रही होंगी आपको। तो चौथा अपन डिस्कस करने वाले हैं पुरातात्विक स्रोत, यानी बहुत पुराने स्रोत जो ज़मीन से हमें खोद कर निकाले गए हैं, ठीक है। पिछले 50 से 60 वर्षों में मौर्यकालीन स्थलों का उत्खनन हुआ है। उत्खनन का मतलब खुदाई हुई है, ठीक है। पटना के निकट कुम्रहार बुलंदी बाग के उत्खनन से मौर्यों के भव्य राजप्रसाद के अवशेष मिले हैं, जो मेगस्थनीज के विवरण से मेल खाते हैं।
यानी कुछ राजप्रसाद मिले। राजप्रसाद क्या होता है? जहाँ पर राजा निवास करता है, ठीक है। तो ये कुछ क्षेत्र हैं, पटना, पटना कहाँ है? बिहार में है, ठीक है। तो उसमें कुम्हरहार और बुलंदी बाग कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर उत्खनन किया गया और इसके बारे में जानकारी मिल रही है। और ये सारा का सारा जो विवरण है वो मेगस्थनीज ने जो इंडिका लिखी उसमें भी लिखा हुआ है, तो मेल खा रहा है, ठीक है। राजगृह, कौशाम्बी, पाटलिपुत्र। राजगृह मगध साम्राज्य की राजधानी थी, पाटलिपुत्र भी मगध साम्राज्य की राजधानी थी। कौशाम्बी, हस्तिनापुर, तक्षशिला आदि स्थानों में हुए उत्खनन यानी खुदाई से मौर्यकालीन भौतिक जीवन के बारे में जानकारी मिलती है। यानी मौर्यकालीन भौतिक जीवन का मतलब क्या हुआ? यानी उनके जो रहने का जो तरीका था, उन्होंने जिन जिन चीज़ों का आविष्कार किया वो सारी की सारी है ना जो भौतिक जीवन से संबंधित आ रही हैं, किस प्रकार रहते थे, कैसे घर थे, वो सारी की सारी चीज़ें क्या आएंगी, भौतिक जीवन में आएंगी, ठीक है। पांचवा है मुद्राएं। मुद्राओं में आहत या पंचमार्क को प्रमुख माना जाता है। इनके सिक्कों पर न तो किसी शासक का नाम है और न ही कोई तिथि अंकित है। ये जो सिक्के मिले हैं पंचमार्क के, यहाँ पर विशेष बात ध्यान रखना, न तो हमें शासक का नाम मिलता है, न ही इस पर वो जो तिथि है वो अंकित है। तो फ्रेंड्स, मौर्य साम्राज्य के स्रोतों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। वेरी इंपॉर्टेंट अपन मान सकते हैं, क्योंकि मौर्य साम्राज्य सारे के सारे जो ग्रंथ है ना वो आगे जाके रिपीट होंगे। अशोक मान के बारे में पढ़ोगे, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ोगे, तो सारे के सारे ग्रंथ रिपीट होने वाले हैं। तो ये है ना जो मौर्य साम्राज्य की आधारशिला अपन मान सकते हैं। तो इसको एक बार बढ़िया तरीके से देख लेना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.